नगर पंचायत नवगचिया द्वारा आमजनों के बीच सडक सुरक्षा सप्ता पर जाग रुखता संदेश दुरे घटना अथ सीरी दुरे घटना दुरे घटना यह कथा है लापरवाही की यह कथा है तेज गाड़ी चलाने की यह कथा है हेलमेट नहीं पहनने की यह कथा है नसे में गाड़ी चलाने की यदा यदा ही लापरवाही दुर घटना होती है सदा यदा यदा ही लापरवाही दुर घटना होती है सदा लापरवाही जो बरते सडक पर मिलती है उसे मौत की सजा मैं सावधानी हूँ दुर घटना की कथा सुनाता हूँ मैं हेलमेट हूँ मुझे तिरसकार न करो आपके परिवार रोएंगे मुझे पहनो सिर्फ पुलीस से बचने के लिए नहीं अपनी बच्चे और परिवार से दुवारा मिलने के लिए मैं हेलमेट हूँ मेरी उपयोगिता समझो मुझे पहनो मैं आपके जान की जान हूँ मैं आपका रक्चक हूँ मैं आपके मौत को भगा सकता हूँ वरना धरती वासी से स्वर्ग वासी बनने में देर नहीं लगेगी मैं हेलमेट हूँ मुझे पहचानो मुझे धारन करो समय से भी मातो पूर्ण है जिन्दगी समय है आपका अनमोल जिन्दगी है तो समय है और हेलमेट है तो और समय मौत से बचा सकता है मैं गती हूँ एक सीमा तक सही हूँ चादा हुई तो खाई में गिरी गाडी से भिड़ी या पेड से टकराई गती निधारित कर दो वरना कुछ मिनट पहले का जीवन समझो मृत्यों में बदल गई मैं सीट बेल्ट हूँ मुझे लगाओ वरना यदी दुरगटना घटी तो यह स्टेरिंग छाती में गुसी जीवन की घड़ी समझो बंद हो गई अपनी ही लाकों की गारी समझो मौत का सामान बन गई मैं नसा हूँ मैं सर्व ना सक हूँ मुझे लेकर यदी गारी बढ़ी तो समझो दुरगटना हुई सारी खुसी सर्व ना सुई दुख और संताप आरंब हुई मुझे गारी चलाते समय छोड़ो वरना दुनिया छोड़ना पड़ेगा मैं यातायात का नियम हूँ मेरा पालन करो और जीवन का आनंद लो मैं सावधानी हूँ मुझे नहीं छोड़ो कभी नहीं से देर भली इसे वैला दो हर मुहले में हर गली में इसे वैला दो डॉक्टर एजे कुमार द्वारा लिखित वहुत गोशक वरून बाबुल द्वारा आम जनों के बीच जाग रुपता हे तू जनित में जारी